प्रभु चरणों में वंदन करते हुए मैं प्रशांत सोलंकी स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने परिवार Vocab Wonders पे। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, बहुत शानदार होंगे और बहुत बेहतरीन ढंग से पढ़ाई लिखाई कर रहे होंगे। आज हमारी क्लास है antonyms हम आजकल पढ़ रहे हैं और antonyms में ही आज हमारी क्लास नंबर आठवीं है। टोटल अगर हम देखें तो क्लास नंबर हमारी है फोर्टी नाइन्थ, यानी कि उनचासवीं क्लास है आज हमारी। सो काफ़ी क्लासेस हमारी हो चुकी हैं और मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग पूरी वीडियो सारी देखी होंगी और अगर सारी देखी है तो एक बार हाजिरी ज़रूर लगाना कि हाँ सर हमने सारी वीडियोज अब तक देखी हैं। और मेरे भाई ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोज़ को शेयर भी करें और अब से कंसिस्टेंटली आपकी वीडियोज़ आएंगी और कल से जो वीडियो आने वाली है वहाँ से आपकी जो वीडियो है उसका ड्यूरेशन डबल कर देंगे हम। मैंने आपसे बोला था कि एक अगली वीडियो और ऐसी आएगी, तो आज की ये वीडियो है, ये नॉर्मल जो ड्यूरेशन अब तक चल रहा था वही है। कल से जो वीडियो आएगी उसमें डबल कर देंगे तो वीडियो का कंटेंट बढ़ जाएगा, जिससे कि जल्दी जल्दी आपकी कंप्लीट भी हो जाएगी ये, ठीक है। सो डे 49 है, एंटोनिम के क्लास नंबर ये है। बाकी क्लास को शुरू करने से पहले ही मैं बता दूं, ये हमारा रिकॉर्डेड बैच है इंग्लिश का, जो कि आरजी विक्रमजीत ऐप पे अवेलेबल है। इस बैच के अंदर आपको ये सारे के सारे सुविधाएं मिलती हैं। सो काफ़ी अच्छा बैच है और इसको हम अपडेट करने में भी लग रहे हैं। और जो बच्चे पहले से बैच ले चुके हैं उनका बैच भी अपडेट होगा, तो आप अगले पंद्रह दिन के अंदर देखोगे कि इस बैच के अंदर सारी चीज़ों को अपडेट कर दिया जाएगा फिर से। तो अपडेटेड बैच आपको मिल जाएगा लगभग पंद्रह से बीस दिन के अंदर। तो जिन्होंने पहले ले लिया है उनका भी अपडेट हो जाएगा, जो आगे लेंगे उनका भी ऑटोमेटिकली अपडेटेड आपको मिलेगा, ठीक है। शुरुआत करेंगे आज की क्लास का जो पहला वर्ड, वर्ड है that is ludicrous. देखो आपने एक वर्ड पढ़ा होगा रेडिकुलस। रेडिकुलस का मतलब होता है कोई चीज जो हंसने लायक है, जो हंसने लायक है, मतलब कोई चीज ऐसी जो बेकार सी है, भद्दी है, बेकार है, जिसको देख के मजाक उड़ाया जा सकता है, मजाक उड़ाने लायक, वही होती है ridiculous. So very silly, silly का मतलब है बहुत बेकार हो। सिली आप कह सकते हैं सिंपल शब्दों में किसी का बिहेवियर कुछ ऐसा है जिसको देख के हंसी आए आपको, सो वो सिली बोला जाता है। सो वेरी वेरी सिली और रेडिकुलस। रेडिकुलस का मतलब भी बेसिकली क्या होता है, कोई एकदम बेतुका सा हो, ठीक है, बेतुका। तो आप इसको कैसे याद रख सकते हैं, देखो लुडी से आप इसको लूडो याद रख लेना और क्रस से आप इसको कोर्स याद रख लेना। तो लूडो का अगर कोई कोर्स करने चला जाए कि जी मुझे लूडो सीखना है, कोर्स ले ले, तो लूडो का कोर्स रहा होगा तो कैसा रहा होगा, बेतुका ही रहेगा भाई। Ludo course ludicrous, ludo course ludicrous, ludo course ludicrous, बेतुका बेतुका, ठीक है, इस तरीके से। अब इसके antonyms की अगर हम बात करेंगे तो एंटोनिम में कैसे शब्द आएंगे, जो आपके जेन्युइननेस को दिखाएंगे, जो आपके एकदम सही चीजों को दिखाएंगे, जो स्टेबल चीजों को दिखाएंगे, वो आपके एंटोनिम में आ जाएंगे। सो एक है आपका सोलेम। सोलेम का मतलब ही क्या होता है भाई, गंभीर।
अब आपने शोले मूवी देखी होगी, शोले मूवी में जो ठाकुर था उसके हाथ काट दिए, जो स्टोरी है बड़ी गंभीर है। लास्ट में अमिताभ बच्चन की डेथ भी होती है, बड़ी गंभीर बात है उसमें। तो सोलेम यानी कि गंभीर, गंभीर, इस तरीके से आप याद रख सकते हैं। सोलेम यानी कि गंभीर करके आप इसको याद रख सकते हैं, ठीक है। आगे एक वर्ड दे रखा है आपका सीरियस। सीरियस का मतलब तो आप सभी समझते हैं, बहुत सिंपल सा वर्ड है, जो बहुत सीरियस रहता हो, गंभीर है, है ना। एक है ग्रांड। ग्रांड का मतलब महान। अब देखो कोई चीज बेतुकी है इसका मतलब है वो बहुत तुच्छ है, बेकार है, फालतू की है। और ग्रांड का मतलब हो जाएगा जो बहुत अच्छी है, जो बहुत काम की है, सो ग्रांड भी कह देंगे। अब ग्रांड बहुत सिंपल वर्ड है, हम कहते हैं ग्रांड वेलकम करना किसी को, ग्रांड पार्टी देना, बड़ी पार्टी, है ना। आगे एक शब्द दे रखा है आपका वेनरेबल। वेनरेबल का मीनिंग क्या होता है भाई? वेनरेट करना एक वर्ब होती है आपकी, ठीक है। सो वेनेरेट आपकी वर्ब होती है। वेनेरेट का मतलब होता है किसी को सम्मान देना, किसी को सम्मान देना। सो वेनेरेट करना यानी कि सम्मान देना। सो वेनेरेबल का मतलब हो जाएगा जिसको सम्मान मिले, जो सम्मान देने लायक हो, ठीक है, जो सम्मान देने लायक हो। एक वर्ड दे रखा है आपका अगस्त। अगस्त, अब आपको पता होना चाहिए अगस्त का मतलब भी होता है जो बहुत महान होता है, और इवन जो आपका महीना होता है ना अगस्त, उसका ओरिजिन भी यहीं से बना है। सो अगस्त बेसिकली महान, एक राजा हुआ करते थे, उनके नाम पे बना है। सो अगस्त एक राजा थे, तो राजा अगस्त से आप याद रख सकते हैं कि महानता को दिखाता है, महान। आगे देखेंगे अगला जो आपका वर्ड है वो है रिफाइंड। अब देखो कोई भी चीज को जब हम रिफाइन करते हैं, देखो आपने एक यहाँ पे वर्ड दिख रहा है फाइन करना, फाइन, फाइन में ईडी फॉर्म लग रखी है, फाइंड, फाइन बनाना किसी चीज को, इसका मतलब है अच्छा करना, और रीफ का मतलब है फिर से किसी चीज को फिर से एकदम अच्छा बनाना। तो अगर कोई चीज रिफाइंड है इसका मतलब है कि उसको अच्छा बनाया गया है। जैसे कि आपने देखा होगा जब जमीन से ऑयल निकाला जाता है तो क्रूड ऑयल बोलते हैं उसको, और क्रूड ऑयल को, ऑयल को जब साफ किया जाता है तो उसी को रिफाइंड ऑयल बोल देते हैं। सो क्रूड ऑयल और रिफाइंड ऑयल, इन दोनों को आप इस तरीके से देख सकते हैं। सो रिफाइंड का मतलब क्या हो जाएगा, जो एकदम सभ्य है। अब जैसे क्रूड ऑयल और रिफाइंड ऑयल हो गए, वैसे ही आप कह सकते हैं एक पर्सन जिसका बिहेवियर खराब है उसके बिहेवियर को क्रूड कह दिया जाएगा, एक पर्सन जिसका बिहेवियर अच्छा है उसके मैनर्स को रिफाइंड कह दिया जाएगा। तो रिफाइंड यानी कि सभ्य, अच्छे जो होते हैं उनको रिफाइंड बोल देते हैं। सो रिफाइंड यानी कि आप बोल सकते हैं क्या, सभ्य। So having very good manners और जो पोलाइट होता है उसी को रिफाइंड बोल देते हैं। किसी ट्रिक की आपको जरूरत नहीं है। एंटोनिम देखेंगे रफ। रफ का मतलब क्या होता है, देखो अगर कोई चीज अच्छी है तो वो प्लेन है एकदम, अगर कोई चीज रफ है, अगर किसी जैसे आपने आ, जब हम फेयर कॉपी करते हैं और एक रफ कॉपी करते हैं, जब हम लिख रहे होते हैं तो रफ कॉपी में हम क्या करते हैं, कोई भी चीज उल्टी सीधी लिख लेते हैं। तो रफ का मतलब ये कोई चीज उल्टी सीधी है, बेकार है, उसमें सभ्य तरीका नहीं है। फेयर कॉपी में सभ्य तरीके से लिखते हैं और रफ कॉपी में असभ्य तरीके से लिख लेते हैं, तो वो ही कह सकते हैं रफ हो गया आपका।
एक है इनकॉइट। इनकॉइट का मतलब भी होता है कोई भी चीज जो इनकम्प्लीट है, इनकॉइट, इनकम्प्लीट, इनकॉइट, इनकम्प्लीट, अपूर्ण है, जो सभ्य नहीं है, जो अच्छी नहीं है, बेकार से, ठीक है। एक है वल्गर। अब ये तो आप, आपने सुना होगा वल्गर मूवीज देखते हैं कुछ लोग, वल्गर वीडियोस होती हैं, यही वल्गर से बनता है वल्गैरिटी, ठीक है। तो यही बेसिकली असिस्ट जो व्यवहार होता है, खास करके जो सेक्सुअलिटी को लेके चीजें होती हैं उनको वल्गर बोलते हैं। जहाँ पे ऐसी चीजें हैं जो सामाजिक तरीके में, तौर तरीके में फिट नहीं बोलती हैं, उनको वल्गर बोलते हैं। वल्गर भाषा हो सकती है, अगर कोई गाली देता है तो उसकी भाषा को हम कह सकते हैं वल्गर। वो डायलॉग सुना है ना, अजी कोई गाली दे रहा है, तो वही गाली जो है वल्गर भाषा है, है ना। एक क्रूड, अभी बताया ही था मैंने, क्रूड क्या होता है, असभ्य जो होता है, जिसके अंदर शिष्टाचार की कमी है, अशिष्ट जो होता है, क्रूड हो जाएगा। एक कोर्स, कल ही वर्ड पढ़ाया था I guess मैंने, कल पढ़ाया था ना कोर्स। कोर्स का मतलब भी क्या होता है, जो मतलब एक उस पे ना हो, जो ऊंचा नीचा हो, असभ्य हो, भद्दा हो, वैसे को बोल देते हैं क्या, कोर्स। कोर्स यानी कि कोई भी चीज जो फोर्सफुल तरीके से भद्दी है, अशिष्ट है, ठीक है। अगला आपका वर्ड है किंडर्ड। किंडर्ड, किंडर्ड क्या है, किंडर्ड। देखो आपने एक वर्ड सुना है काइंड ऑफ। काइंड ऑफ का मतलब है किसी चीज के प्रकार, ठीक है। प्रकार यानी कि कोई चीज किससे संबंधित है, किसको बताता है ये, संबंध को बताता है, ठीक बात है, संबंध को बताता है। तो काइंड में आर ई डी लगा दीजिए तो ये भी किसको बता रहा है, संबंध को ही बता रहा है। तो किंडर्ड का मतलब हो जाता है संबंधित। किंडर्ड का मीनिंग क्या बन जाता है दोस्त, संबंधित, ठीक है। किंडर्ड का मीनिंग क्या बन जाता है, संबंधित। तो ध्यान रखेंगे इस चीज को, ठीक है। किंडर्ड यानी कि रिलेटेड यानी कि संबंधित, किंडर्ड यानी कि संबंधित। याद कैसे रखेंगे इसको, काइंड से याद रख लेंगे। किससे याद रख लेंगे, काइंड से। काइंड यानी कि प्रकार, प्रकार यानी कि किसी से संबंध, ठीक है, संबंध। तो संबंधित को इस तरीके से याद रख सकते हैं, ठीक है, संबंधित को इस तरीके से याद रख सकते हैं। तो इसके लिए भी अलग से ट्रिक की जरूरत नहीं पड़ेगी। सो, इसके एंटोनिम क्या हो जाएंगे, देखो रिलेटेड का एंटोनिम क्या बनता है, अनरिलेटेड, तो अनरिलेटेड हो गया। दूसरा डिस्टिंक्ट। अब आप कहोगे डिस्टिंक्ट कैसे इसका एंटोनिम है, बेटा एक बात बताना, आपके, आपने अभी टेंथ के ट्वेल्थ के एग्जाम दिए होंगे, आपने बार बार सुना होगा डिस्टिंक्शन आई है। डिस्टिंक्शन जब 75% से ऊपर, डिस्टिंक्शन का मतलब ये तो अलग है एकदम, को-, कोई जब बहुत अलग होता है ना उसको डिस्टिंक्ट बोल देते हैं। डिस्टिंक्ट का मतलब अलग, डिस्टिंक्ट का मतलब क्या हो जाता है, विभिन्न ना लिख के यहाँ पे अलग लिख लेना, जो एकदम अलग दिखे, डिस्टिंक्शन आ गई है ना। आगे अनलाइक, देखो लाइक का मतलब होता है सिमिलर, तो अनलाइक का मतलब क्या हो जाएगा, जो सिमिलर ना हो, जो अलग हो। डाइवर्स, आपने बार बार सुना होगा कि इंडिया में बड़ी डाइवर्सिटी है, डाइवर्सिटी का मतलब है भिन्नता, तो डाइवर्स का मतलब क्या हो जाएगा, विभिन्न।
डाइवर्स का मीनिंग क्या हो जाएगा? विभिन्न। डाइवर्सिटी, डाइवर्सिटी से याद रख लेंगे इसको। सो डाइवर्सिटी, डाइवर्सिटी यानी कि भिन्नता, तो डाइवर्स होना यानी कि भिन्न होना। डिसिमिलर, अब देखो सिमिलर है उसके आगे डिस लगा दिया यानी नेगेटिव कर दिया। सो डिसिमिलर का मतलब क्या हो जाएगा? विभिन्न, अगेन अलग अलग चीजों को दिखाता है। अगला आपका वर्ड है लिबरेट करना। भाई देखो आपने बार बार सुना होगा कि भाई लिबर्टी मिल गई, लिबर्टी मिल गई यानी कि आजादी मिल गई, लिबर्टी यानी कि आजादी। लिबरेट करना यानी कि किसी को आजाद करना। लिबरल बोल देते हैं हम, लिबरल वो लोग जिनके आजाद विचार होते हैं, मुक्त जो होते हैं। सो लिबरेट करने का मतलब ही क्या हो जाएगा? आजाद करना। लिबर्टी से याद रख लेंगे इसको भी। So to allow somebody something to be free, मुक्त करना किसी को या आजाद करना, मुक्त करना किसी को या आजाद करना, लिबरेट करना कहलाता है। तो बाइंड हो जाएगा बांधना, किसी को अगर बाइंड कर दिया यानी कि बांध दिया। कन्फाइन कर दिया यानी कि अगेन सीमित कर दिया, लिमिट कर दिया। कैसे याद रखोगे इसको भाई? देखो आपने अक्सर करके एक वर्ड सुना होगा कन्फाइनमेंट, जेल हो गई उसको। कन्फाइनमेंट का मतलब होता है जेल। तो कन्फाइन करने का मीनिंग क्या हो जाएगा? किसी को जेल में डालना, कन्फाइन करना, सीमित करना, या फिर हम कहें जेल में डालना, जेल में डालना, यहीं से वो वर्ड बनता है कन्फाइनमेंट। एक वर्ड आपका दे रखा है देखो रिस्ट्रेन। रिस्ट्रेन में आपको रेस्ट वर्ड दिखेगा। अगर आपको कोई एक जगह पे बंद कर दे तो वहां पे आप क्या करोगे? रेस्ट ही तो करोगे, और तो कोई काम रहेगा नहीं करने के लिए। ऐसे ही रिस्ट्रिक्ट में भी रेस्ट दिखेगा आपको, रेस्ट इन पीस कर दिया एकदम, है ना, बिल्कुल। सो रिस्ट्रिक्ट करना, रिस्ट्रेन करना। एक है फास्टन। जब आप एरोप्लेन में बैठते हैं तो आपको एक इंस्ट्रक्शन मिलती है, fasten your seat belts. Instruction क्या मिलती है? Fasten your seat belts. Seat belts को फास्टन करने का मतलब क्या होता है दोस्त? सीट बेल्ट को फास्टन करने का मतलब है कि अपनी सीट बेल्ट बांध लें। पता नहीं अजीब सी आवाज आ रही है, ऊपर से आ रही है शायद, ठीक है। So fasten your seat belt का मतलब क्या हो जाएगा? बांधना, सीट बेल्ट बांधना। टाई करना, भाई टाई को क्या करते हैं? बांधते हैं, तो टाई करना यानी कि अगेन बांधना। अनटाई करने का मतलब होता है गांठ वगैरह जो हो उसको खोल देना। तो टाई करना बांधना और अनटाई करना यानी खोलना। तो टाई को बांधते हैं तो वहां से याद रह जाएगा। अगला आपका वर्ड है इंस्पायर करना। इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं, बड़ा कॉमन सा वर्ड है। इंस्पायर कर रहा है कोई, इसका मतलब है कि आपको कोई मोटिवेट कर रहा है, इंस्पिरेशन दे रहा है। सो इंस्पायर करना यानी कि मोटिवेट करना किसी को। तो to fill someone with confidence and desire to do something, तो प्रेरणा देना, इंस्पायर करना, बहुत कॉमन वर्ड है, कोई ट्रिक की जरूरत नहीं है। एंटोनिम क्या बन जाएंगे? डिसुएड करना। डिसुएड का मतलब होता है किसी को भाई मना कर देना। कि देखो एक आपने वर्ड सुना होगा परसुएड करना।
परसुएड का मतलब है किसी को मोटिवेट करना, किसी को मनाना। और डिसुएड का मतलब है किसी को डिमोटिवेट करना, किसी का मोटिवेशन कम करना, तो डिसुएड हो गया। एक वर्ड दे रखा है डिस्करेज। इनकरेज होता है मोटिवेट करना, तो डिस्करेज हो जाएगा उसका एंटोनिम, यानी कि मोटिवेशन को डाउन कर देना। एक शब्द है आपका डाइवर्ट। डाइवर्ट का मतलब भी क्या है? देखो आप पढ़ रहे हो अच्छे खासे, एक आदमी तो मोटिवेट करेगा पढ़ने के लिए, और दूसरा क्या करेगा, आपने वो मूवी देखी है ना थ्री इडियट्स, जिसमें चतुर था, वो ऐसे लोग क्या करते हैं, आपको लाके वो मनोहर कहानियों की किताब दे देगा, आपको नई नई वेबसाइट बता देगा, आपको नई नई गेम बता देगा, वो आपको क्या कर रहा है, डाइवर्ट कर रहा है, बेसिकली आपकी बाधा बन रहा है वो भी। सो डाइवर्ट करना। डेटर करना, डेटर करने का मतलब भी क्या होता है, किसी को पीछे धकेलना, किसी को किसी को हतोत्साहित करना। यहीं से एक नाउन बनता है डेटरेंस। डेटरेंस, डेटरेंस का मतलब भी वही होता है, किसी को डिमोटिवेशन बेसिकली। रिपेल करना, रिपेल करने का मतलब होता है किसी को विरोध करना, किसी को बाहर निकाल देना, रिपेल कर दिया, बाहर निकाल दिया, रिपेल, रिपेल, रिपेल। कैसे याद रख सकते हैं भाई, किसी को पेल दिया एकदम, समझ रहे हो, कहते हैं ना गांव में किसी को जब हम बहुत ज्यादा परेशान कर देते हैं तो लोग कहते हैं अरे यार एकदम पेल दिया उसको तो, ठीक है। तो थोड़ा नेगेटिव सा वर्ड है बट ट्रिक है, याद रखने के लिए कर सकते हैं, है ना, ठीक है। आगे देखेंगे, अगला आपका वर्ड है सेलिब्रेटेड। भाई देखो सेलिब्रेट हम किसको करते हैं, जो हमारे हीरोज होते हैं ना उनको हम सेलिब्रेट करते हैं। जैसे मान लीजिए हम विराट कोहली की बात करते हैं, मैं बड़ा जबरा फैन हूं उनका, विराट कोहली का। तो विराट कोहली बहुत सेलिब्रेटेड हैं, उनको लोग सेलिब्रेट करते हैं, इसका मतलब है वो बहुत फेमस है। सेलिब्रेटेड का मतलब ही क्या हो जाता है, फेमस। यहीं से आपका एक वर्ड बनता है सेलिब्रिटी। सेलिब्रिटी फेमस व्यक्ति, सेलिब्रेटेड एक एडजेक्टिव फॉर्म है उसी की, सेलिब्रिटी नाउन फॉर्म है और सेलिब्रेटेड उसकी एडजेक्टिव फॉर्म है। सेलिब्रिटी नाउन फॉर्म है और सेलिब्रेटेड एडजेक्टिव फॉर्म है, इनका मतलब होता है फेमस, ठीक है। So famous for some special quality और एबिलिटी, तो विख्यात जो होते हैं वही होते हैं सेलिब्रेटेड। antonyms अगर देखेंगे तो एक हो गया अननोन, नोन यानी कि जानने वाला, अननोन जिसको कोई ना जानता हो। अनसंग, देखो जिसके जो कुछ अच्छा करता है उसके बारे में उसके ना गीत गाए जाते हैं, जो अच्छा काम करता है उसके कहते हैं ना गीत गाए जाते हैं, उसके तारीफ में लोग गाने गाते हैं, गीत गाते हैं। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं अक्सर करके जो काम तो अच्छा करते हैं लेकिन उनके बारे में कोई कुछ गाता नहीं है। संग का मतलब है कुछ बताना, किसी पे पोएट्री लिखी जा रही है। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं, जैसे टीम में मान लीजिए दो बॉलर हैं, एक बॉलर है जो आएगा और शुरू से कम रन देगा, कम रन देगा, कम रन देगा, और लेकिन दूसरे एंड पे एक बॉलर आएगा, दो छक्के खाएगा, तीन विकेट ले जाएगा। अब उस तीन विकेट को सब याद रखेंगे, लेकिन एक आदमी जिसने वो प्रेशर क्रिएट किया था उसको कोई याद नहीं रखता है।
ऐसे लोग जो गुमनामी में जी रहे हैं उनको अनसंग कहते हैं। अनसंग का मतलब क्या है? देखो सिंग आपकी वर्ब होती है जिसका मतलब होता है गाना, इसी की सेकंड फॉर्म होती है सेंग और इसी की थर्ड फॉर्म होती है संग, एडजेक्टिव फॉर्म। अनसंग का मतलब हो जाएगा जिसके बारे में कोई बातचीत ना की जाए, अनसंग। तो यानी कि जो गुमनाम है, जो अज्ञात है। एक है अनोनिमस, ये कई बार वर्ड बता दिया। नॉनिमस का मतलब ही होता है नेम वाला, अनोनिमस का मतलब हो जाएगा जिसका कोई नाम ना हो, अनोनिमस। एक है अनसेलिब्रेटेड, ये तो सेलिब्रेटेड के आगे अन लगा दिया जस्ट, तो ये तो आसान ही है, ठीक है। आगे अगला आपका वर्ड है फर्टाइल। भाई देखो फर्टाइल का मतलब होता है जहां पे उपजाऊ भूमि हो उसी को फर्टाइल कह देते हैं। फर्टाइल यानी कि जहां पे चीजें कैसी कैसी भूमि है, उपजाऊ। That can produce fruit and new plants, बस फ्रूट से याद रखना है। एफ आर यहाँ पे आ रहा है, एफ ई आर यहाँ पे आ रहा है, जहां पे फ्रूट फल फ्रूट लग पाए वही है फर्टाइल। जहां पे फल फ्रूट लग पाए वही क्या है आपका फर्टाइल है। तो फल और फ्रूट लग पाए वही फर्टाइल है, उपजाऊ है। एंटोनिम क्या बनेंगे? बैरन, जो बन जाए आपकी बैरन वही भूमि कैसी हो जाएगी, बंजर। एक है स्टेराइल, फर्टाइल का एग्जैक्ट एंटोनिम होता है स्टेराइल। स्टेराइल यानी कि जहां पे कोई कुछ नहीं उगता है, ठीक है, स्टेराइल है वो। एक है आपका अकार्पस, ठीक है, अकार्पस का मतलब भी बंजर होता है। अनफर्टाइल ये तो सिंपल ही है, ठीक है। उसके अलावा अनप्रोडक्टिव, प्रोडक्टिव का मतलब जो प्रोड्यूस करे, अनप्रोडक्टिव का मतलब जो प्रोड्यूस ना करे। नेक्स्ट आगे आपका इमर्जिंग, एक वर्ड इमर्जिंग आपने बार बार सुना होगा आईपीएल में, जैसे आईपीएल चल रहा है अभी, जब आईपीएल खत्म होगा तो एक प्लेयर को अवार्ड मिलेगा emerging player of the year. Emerging player, जैसे अभी आपने देखा मयंक यादव नाम के एक बॉलर आते हैं और आके 156 की स्पीड से बॉल फेंक देते हैं। अब अगर ये पूरे सीजन ऐसे ही प्रदर्शन करते रहे, 156 155 की स्पीड से बॉल फेंकी, दो तीन विकेट दो तीन विकेट हर मैच में निकालते रहे, तो मयंक यादव को अवार्ड मिलेगा emerging player of the year, emerging player of the tournament, ऐसे करके अवार्ड मिलता है। इमर्जिंग का मतलब क्या हो जाएगा? उभरता हुआ, बस समथिंग क्लोज टू स्प्राउटिंग, उभरता हुआ, बस। स्प्राउट का मतलब होता है बेसिकली उगना। हम स्प्राउट्स खाते हैं ना सुबह सुबह, मतलब जो उगे, जो चना चने वगैरह होते हैं ना, जो कि थोड़ा सा कुल्ला दे रहे होते हैं, ठीक है, वही। तो antonyms अगर देखेंगे इसके तो सबमर्जिंग, देखो एमर्ज करना निकलना, सबमर्ज करना डूबना, इमर्ज करना ऊपर उठना, सबमर्ज करना डूबना, ड्रोन करना, ड्रोन करने का मतलब तो होता है डूबना, सिंक करना, ड्रोन करना। इंगल्फ, गल्फ का मतलब जानते हैं खाड़ी, और जो इंगल्फ हो रहा है वो खाड़ी में जा रहा है यानी कि डूब रहा है। अगेन एक है इनंडेटिंग, इनंडेटिंग का मतलब ये है भाई कोई भी चीज जो घटती हुई है, घटती हुई चीजों को इनंडेट करना बोलते हैं इनंडेटिंग, ठीक है। सो जो एकदम नन बनता जा रहा है, जब औरत कोई बुढ़ी हो जाती है तो अपना जब उसका जीवन ढल रहा होता है तो लास्ट में वो नन बन जाती है, तो नन बन जाती है तो वो डेट जिसमें नन बनता है तो ढलता हुआ जीवन, ढलता हुआ जीवन, ठीक है, उतरता हुआ। आगे देखेंगे अगला आपका वर्ड है डेलिकेट।
डेलिकेट का मतलब होता है मेरे भाई नाजुक, मुलायम, ठीक है, मुलायम। तो इजी टू डैमेज, ब्रेक, ठीक है। डेलिकेट का मतलब यहाँ पे लिख लेना, ये गलती से ऐसे रह गया, नाजुक। सो नाजुक कैसे याद रखेंगे इसको? दिल्ली की बिल्ली यानी दिल्ली की cat, Delhi cat, Delhi cat, Delhi cat कैसी होती है? बहुत नाजुक होती है। देखो ऐसे दिल्ली की कैट इतनी नाजुक होती है, ठीक है। अब आप देख लेना इन दोनों में से कैट कौन है, ठीक है। दिल्ली की बिल्ली बहुत नाजुक होती है, यानी कि दिल्ली कैट, यानी कि डेलिकेट, डेलिकेट, दिल्ली की बिल्ली, ऐसे करके याद रख लेना भाई, है ना। सो डेलिकेट। आगे antonyms अगर इसके देखेंगे, सो एक तो क्रूड हो सकता है, क्रूड का मतलब कठोर भी होता है, एक तो अनरिफाइंड हो जाता है, कठोर भी हो जाता है। एक विगरस, जिसके अंदर विगर है, विगर का मतलब होता है पावर, ताकत, जिसके अंदर ताकत है तो वह विगरस हो जाएगा, ऊर्जावान। एक है स्टर्डी, स्टर्डी, स्टर्डी का मतलब ये जो बलवान है एकदम। एक है फर्म, जो अपनी चीजों पर दृढ़ रहता है। एक है रोबस्ट, जो रोबोट के जैसा है, वो रोबस्ट हो जाएगा, मजबूत हो जाएगा, ठीक है। अगला आपका वर्ड है हॉस्टिलिटी। हॉस्टिलिटी का मतलब दुश्मनी होता है। कई बार Vocab Wonders पे ही इस वर्ड को पढ़ा चुका हूं। हॉस्टिलिटी, हॉस्टल में हो जाती है दुश्मनी, लड़ाई, तो हॉस्टिलिटी यानी दुश्मनी या लड़ाई, ठीक है, दुश्मनी या फिर लड़ाई, ठीक है, दुश्मनी या फिर लड़ाई, तो याद रखेंगे। सो हॉस्टल के लड़कों में दुश्मनी हो गई, यानी कि दुश्मनी, हॉस्टल, लड़ाई। सो आगे फ्रेंडलीनेस एक एंटोनिम हो जाएगा। हार्मनी, हार्मनी का मतलब क्या होता है? जहां पे चीजें शांति से हैं, सामंजस्य है। गुडविल, गुड यानी अच्छा, विल है ना। एमिटी, एमिटी का मतलब ही क्या होता है? दोस्ती, अमित से दोस्ती, ऐसे करके याद करवाया था मैंने आपको, ध्यान हो तो। हॉस्पिटैलिटी, हॉस्पिटैलिटी का मतलब होता है सद्भावना, मेहमान नवाजी, हॉस्पिटैलिटी, ठीक है। ये भाई आज की क्लास थी। आज की क्लास भी थोड़ी छोटी रखी है, कल से आपकी क्लासेस लंबी हो जाएंगी। ये तीनों किताबें आपकी अवेलेबल हैं अमेजन, फ्लिपकार्ट, बुक स्केप, हर जगह। आप जिस भी प्लेटफॉर्म से चेकआउट करना चाहते हैं आप कर सकते हैं। बढ़िया किताबें हैं, क्वालिटी किताबें हैं, क्वालिटी कंटेंट है, आपको मिल जाएंगी। बाकी बुक स्केप पे फिलहाल ये काफी कम रेट में आपको अवेलेबल है, 187 में। बुक स्केप पे सीपीओ वॉरियर सिर्फ 99 में अवेलेबल है, जल्दी फायदा उठा लें। बहुत मतलब 300 प्लस पेजेस की किताब 99 में बुक स्केप पे, इसके अलावा अमेजोन पे भी अवेलेबल है, वहां से भी आप चेकआउट कर सकते हैं। कॉम्प्रिहेंशन क्रांति भी आपकी अवेलेबल है फ्लिपकार्ट पे, अमेजोन पे, हर जगह। बाकी मेरे भाई इंस्टाग्राम पे प्रशांत सोलंकी इंग्लिश नाम से हमारा हैंडल है और टेलीग्राम पे हमारे ये चैनल है, इनको भी जरूर ज्वाइन करें। क्लासेस को अगर एंजॉय कर रहे हो तो कमेंट करके जरूर बताएं। बाकी आज की क्लास में रखेंगे सिर्फ इतना ही, मिलेंगे कल की क्लास में। थैंक यू सो मच, जय हिंद, जय भारत। बाकी भाई आज शाम को रैंकर्स गुरुकुल पे अनाउंसमेंट है एक खास 7 बजे, तो आप सभी लोगों को उस अनाउंसमेंट में जरूर आना है। आप सभी लोगों के लिए, सीपीओ के लिए, सीजीएल के लिए, सीएचएसएल के लिए एक बहुत जबरदस्त अनाउंसमेंट हम लोगों ने रखी है, तो उसमें सभी लोग जरूर आए शाम 7 बजे। थैंक यू सो मच, जय हिंद, जय भारत।